हाँ जी, नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं आपका Acharya Dev. आज इस वीडियो में बात करेंगे भूमिपुत्र सेनापति मंगल महाराज मार्गी हो रहे हैं। अब ये मार्गी रहेंगे, पूरा अक्टूबर तक मार्गी रहेंगे। सेनापति मार्गी, भूमिपुत्र मंगल मार्गी, शौर्य का प्रतीक मंगल मार्गी। वक्री होने का मतलब स्लो गति हो जाना, मार्गी होने का मतलब स्पीड पकड़ लेना। आपकी जो स्वाभाविक स्पीड है उस पर अगर आप आ जाते हैं तो आप मार्गी हैं, और किन्हीं कारणों के बस आप स्लोली स्लोली चलते हैं तो आप वक्री हो जाते हैं। तो मंगल महाराज वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि वालों के लिए सप्तम भाव में वक्री थे, अब सप्तम भाव में ही मार्गी हो रहे हैं। तो नक्षत्र जो है जहाँ पे मार्गी हो रहे हैं वो है चंद्रमा का रोहिणी नक्षत्र। रोहिणी आरोहण करना सिखाता है, दूसरों से बात मनवा लेने की शक्ति रोहिणी नक्षत्र में है। यहाँ पे मंगल आपको दूसरों से काम निकलवा लेने की शक्ति प्रदान करेगा। अब मार्गी मंगल तेरह मार्च तक आपको क्या फल देंगे? तो तेरह जनवरी से तेरह मार्च मतलब दो माह यहाँ पे मंगल का गोचर है, तो दो माह तक वृश्चिक लगन वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या फल देकर जाएंगे? तो देखिए, लग्नेश का मार्गी होना योगप्रद है। राजा मार्गी हो गया, आपके ऑफिस का जो हेड है अगर वो मार्ग में चलना शुरू करे, नियमावली का पालन करना शुरू करे, तो फिर सारा सिस्टम ठीक से चलता है। तो यहाँ पे मंगल मार्गी होते ही क्या करेंगे, सिस्टम को ठीक करना शुरू कर देंगे। थोड़ा सा क्रोध की मात्रा भी बढ़ाएंगे। सेनापति मार्गी हो रहा है मतलब सेनापति डिसिप्लिन में आ रहा है, और सेनापति दंडात्मक प्रक्रिया में भी जाता है। सही आपने काम नहीं किया तो माफ़ नहीं करेगा, तुरंत पनिशमेंट देता है। इसलिए क्रोध की मात्रा बढ़ना स्वाभाविक है। मंगल जैसे सप्तम भाव में मार्गी होंगे तो आपके जीवन साथी से संबंधों में भी थोड़ा सा उतार चढ़ाव आएगा, क्योंकि जीवन साथी जिस गति से काम करना चाहेंगे उस गति से शायद आप काम ना कर पा रहे हों, तो दोनों के बीच जो विचार हैं वो आपस में टकराएँगे। मंगल अग्नि तत्व है, आग का गोला है, और आग का गोला जहाँ से गुजरेगा ना, वहाँ पे गर्माहट तो आएगी, गर्मी तो आएगी। तो दाम्पत्य जीवन में गर्मी तो आ रही है, ठीक है ना। वैवाहिक आप वैवाहिक संबंधों की ओर बढ़ रहे हैं तो ये भी गर्मजोशी के साथ आप आगे बढ़ेंगे। कुंडली में मंगल के साथ और चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना होगा। मंगल आपके लग्नेश हैं तो पूरी दुनिया आपके सामने है, दुनिया आपसे परिचय करना चाहेगी, लेकिन आपकी वाणी यदि वीणा बनी तब तो झंकृत हो जाएगा, सुर ताल सब ठीक रहेंगे, लेकिन वीणा अगर वाण बनी तो रिश्ते तार तार होना शुरू हो जाएँगे। ध्यान दीजिएगा। ऐसे जो मंगल महाराज हैं, चूंकि व्यापार के घर में हैं और इसका संबंध विदेश से भी है, तो आपके व्यापारिक संबंध बेहतर बने उसके लिए आप अपने दिमाग को थोड़ा ठंडा रखिए। युद्ध क्षेत्र में गर्मी ठीक लगती है, लेकिन दाम्पत्य जीवन में या आपके घर में जो आपका स्वभाव होना चाहिए वो सौम्यतापूर्ण होना चाहिए। तो जब तक मंगल रोहिणी में है तब तक तो सौम्यता रहेगी, लेकिन जैसे मृगशिरा में जाएंगे सौम्यता का अभाव आ जाएगा। लेकिन मेरी यह गुजारिश है कि सौम्यता हर परिस्थिति में बनाए रखना चाहिए। क्षमा सोयती उस भुजंग को जिसके पास गरल है। तो आप माफ़ कर सकते हैं, देन आप बड़े हैं। आप हर चीज़ के लिए शिकायत करते हैं तो आप छोटे हैं, उम्र में बड़े हो सकते हैं, उम्र में बड़े हो सकते हैं, लेकिन दरअसल आप हैं छोटे। जो माफ़ कर सकता है वही तो बड़ा है, तो माफ़ करते चलिए। ऐसे मंगल व्यापार के घर में है तो व्यापार गति पकड़ेगा, व्यापार मार्ग पे आएगा। मार्गी ग्रह हर चीज़ को मार्ग पर लाने के लिए जाना जाता है, तो यहाँ पे मंगल मार्ग पे लाना शुरू करेंगे सारी चीज़ों को। ऐसे मंगल की जो दृष्टि संबंध देखें तो चतुर्थ दृष्टि सरकार के घर पे है, दशम भाव पे है, सूर्य के घर, हम्म, सूर्य के घर में है, सिंह राशि पे है। यहाँ पे सरकार से आपको लाभ मिलेगा, सरकार से प्रेम, पिता से संबंध भी ठीक बनेंगे। लेकिन पॉइंट वही है कि वाणी को वीणा बनाएं, प्रेम मिलेगा, सरकार से भी लाभ होगा, ऑफिस स्टाफ भी आपका सपोर्ट करेगा। सप्तम दृष्टि आपके लगन पर है तो शांति के साथ आगे बढ़ना आपकी सेहत के लिए बहुत लाभदायक होगा। जब हम क्रोध करते हैं तो सर्वाधिक नुकसान हमारा ही होता है। लोहा जितनी बार गर्म होगा और जितनी बार ठंडा होगा उतनी बार टूटेगा।
पॉइंट नोट करके रखिए, लोहा जब पहली बार गर्म होता है तो गर्म होने में वक्त लगता है और ठंडा होने में वक्त लगता है। बार बार गर्म करो, बार बार ठंडा करो, फटाक से गर्म हो जाएगा, फटाक से ठंडा हो जाएगा, क्योंकि इसकी जीवन शक्ति खत्म हो जाती है। उसी तरह आप यदि तुरंत गर्म होते हैं तो आपके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता टूट जाती है। इसलिए क्रोध पर नियंत्रण रखना सीखिए। इस जीवन में जिसने अपने क्रोध पर नियंत्रण रख लिया वो बड़ी विजय को प्राप्त करता है, नहीं तो छोटी छोटी चीज़ों में उलझ जाओगे। तो सप्तम दृष्टि लगन पर होने से आपका स्वास्थ्य निश्चित रूप से बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय अब बेहतर जाएगा। इसके पहले थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर उतार चढ़ाव था, लेकिन अब उतार चढ़ाव नहीं रहेगा। लगन पे सप्तम दृष्टि होने से मान सम्मान की प्राप्ति हो रही है। और मान सम्मान कैसे मिलता है? मान सम्मान मांगने से नहीं मिलता, मान सम्मान अर्जित करना पड़ता है। और सेनापति को सेनापति को तो कर्म करना ही पड़ेगा, उसके पराक्रम से ही उसको मान सम्मान मिलता है। तो यहाँ आपके पराक्रम की वजह से आपका मान सम्मान मिलेगा, आपका ओरा अच्छा होगा। आपका ओरा अच्छा है इसलिए लोग आपको रिस्पेक्ट करेंगे। आपको आगे बढ़ के काम कर रहे हैं, रिस्क लेके काम कर रहे हैं, इसलिए लोग आपका सपोर्ट करेंगे। अष्टम दृष्टि धन भाव पर है, कुटुंब पर है, और शनि की और मंगल की जो आठवीं दृष्टि है ना, बहुत खतरनाक होती है। आप जब भी कुंडली में मांगलिक का विचार करें, हमने मांगलिक पे एक बहुत बड़ा वीडियो बनाया है, लगभग घंटों से ज़्यादा का है, आप देखिएगा मंगल का पूरा आपका कॉन्सेप्ट ही चेंज हो जाएगा। तो मंगल की आठवीं जो दृष्टि है ना, वो अलग करने पर रखती है। सातवीं दृष्टि आमने सामने के, आठवीं दृष्टि टक से अलग कर देने की है। चतुर्थ दृष्टि धमकी देने जैसी है, मैं तुझे देख लूँगा। आठवीं दृष्टि देखने का मौका नहीं देती। आठवीं दृष्टि गुरु के घर पे है, व्यापार के घर में बैठ के आठवीं दृष्टि गुरु के घर में है। तो देखिए, यदि आप सावधान रहे, आपकी वे ऑफ टॉकिंग अच्छी रही, तो गुरु भी धीरे से जा रहे हैं, धीरे से चल रहे हैं अपने घर में, और ये जाएंगे अभी रेवती नक्षत्र में। रेवती मतलब धनदायक नक्षत्र, धनदायक नक्षत्र। शनि महाराज आपकी कुंडली में जा रहे हैं सुख के घर में, सुख देने वाले हैं। तो दो दो ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपको स्वतः को सपोर्ट करना होगा। आप अपना सपोर्ट कर पाए तो मंगल धनदायक हो जाएगा, व्यापार से धन देगा, कुटुंब की वृद्धि करा देगा, पैसा कुछ न कुछ बैंक में भी जाएगा, मतलब बैंक बैलेंस आपका बढ़ेगा।
किंतु यदि आपकी वाणी वाण बन गई तो आपका परिवार भी बिखर जाएगा, परिवार में क्लेश हो जाएगा। आपके सूर्यदेव भी अपने से छठ में जा रहे हैं, कर्मा से खष्टम भाव में जा रहे हैं, और कर्म से जो खष्टम होता है ना, वो संघर्ष का होता है। किससे संघर्ष करेंगे? बंधु बांधवों से, मित्रों से, आपके अपने ऑफिस स्टाफ से। इसलिए हर परिस्थिति में मित्रों आपके लिए सलाह है कि वाणी पे नियंत्रण रखें, तुरंत प्रतिक्रिया देना आवश्यक नहीं है। जीवन में एक और बात आपके लिए, यदि आप ऐसा आपको लगता है कि आप हर व्यक्ति की बातों का जवाब देंगे तो आप बहुत छोटे हैं। सेलेक्ट करिए आप किसका जवाब देना है, किसको जवाब नहीं देना है। आप रोड पे चलते हुए हर व्यक्ति को जवाब देंगे तो कभी भी गंतव्य तक पहुंच ही नहीं पाएंगे, मंजिल तक पहुंच ही नहीं पाएंगे, लोग आपको उलझा के रख देंगे। सीधे सीधे शब्दों में रोड पे हर भौंकने वाले को जवाब देना ठीक नहीं है। ठीक, सेलेक्टिव लोगों को जवाब दीजिए। आप बड़े लोगों को देखिए, वो कभी सबसे नहीं उलझते। बड़े नेताओं को देखिए, छोटे नेता बोलते रहते हैं, कार्यकर्ता बोलते रहते हैं, वो जवाब ही नहीं देते। वो उस लायक ही उनको नहीं समझते कि उनको जवाब दिया जाए, वो लायक ही नहीं है। तो उसी तरह आपको यहाँ पे ये चीज़ें डेवलप करनी होगी अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो। सबको जवाब देने की आवश्यकता ही नहीं है सर। इग्नोर आए नमः, इग्नोर करिए। यदि आप ऐसा कर पाए तो ये जो दो माह हैं ये आपके लिए बेहतर जाएंगे। आपके शनि आपको सुख देने आ रहे हैं, शनि महाराज सुख देने के लिए आ रहे हैं। लेकिन एक प्रश्न और उठता है, क्या शनि की ढैया प्रबल होगी या शनि सुख आपको देंगे? ठीक है ना, इसकी भी चर्चा अगले वीडियो पे करेंगे। तो आपके लिए जो मंगल ग्रह की गोचरी स्थिति है बेहतर है, सिर्फ क्रोध पे अपने नियंत्रण रखिएगा। व्यापारिक रिश्ते भी आपके अच्छे बनेंगे, विदेश से आपके संबंध बनेंगे। विदेश से यात्रा करना चाहते हैं तो उसके डॉक्यूमेंट तैयार करिए, आपको लाभ मिलेगा। सूर्यदेव जैसे चतुर्थ घर में जाएंगे, आपके काम गतिमान हो जाएंगे, गति से चलेंगे। मंगल के साथ क्या है, मंगल हर चीज़ को तुरंत करना चाहता है। यहाँ पे जो गति बनी हुई है वो तुरंत के लिए नहीं है, यहाँ पे परिस्थितियाँ थोड़ा सा इंतज़ार करने के लिए है। और रोहिणी नक्षत्र में चल रहे हैं आप, आरोहणा शक्ति को डेवलप करिए। देखिए शक्तियाँ तो सबके पास होती हैं, कुछ लोग उसको समझ पाते हैं, कुछ लोग नहीं समझ पाते पूरी ज़िंदगी। तो आपके पास इस समय जो शक्ति आई है उसको समझिए, उसको डेवलप करिए, उसको आगे लेके बढ़िए, तब आपको लाभ होगा। चलिए, आशा करता हूँ मंगल की गोचरी स्थिति, मंगल का मार्गी होना आपके जीवन के मार्ग को प्रशस्त कर देगा। सफलता के लिए आगे बढ़िए। दाम्पत्य जीवन में विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा इसमें परेशानी का वातावरण क्रिएट हो रहा है।
ठीक है ना? तो दाम्पत्य जीवन में थर्ड आदमी की एंट्री नहीं होने दीजिएगा। आपके आपस के संबंध हैं, आपस में बिगड़े हैं, थर्ड आदमी की किसी की आवश्यकता नहीं है। आप स्वतः एक अच्छे काउंसलर हैं, विवेकशील प्राणी हैं, तो उनको स्वतः दोनों लोग बैठ के जो समस्या है उसका समाधान दोनों लोग खोज सकते हैं, प्रतिभाशाली हैं, तो अपनी समस्याओं का समाधान स्वतः करें, क्योंकि समाज जख्म की दवा लेके चल रहा है या नहीं चल रहा है, लेकिन उसके पास नमक ज़रूर है। जहाँ पे आपने अपना जख्म दिखाया वहाँ पे वो नमक डाल देगा, ठीक है ना। आपको लगेगा कि बोरो प्लस लगाने वाला है, वो नमक लगा के चला जाएगा, तकलीफ़ हो जाएगी। इसलिए अपनी समस्याओं का समाधान स्वतः करें। अगर परेशानी बढ़ती है तो कार्तिकेय महाराज की पूजा करें, भगवान कार्तिकेय की आराधना करें, आपको आराम मिलेगा। उससे भी सरल उपाय, भगवान हनुमान जी की पूजा करें। हनुमान जी मंगल महाराज की शक्ति को बिल्कुल संतुलित कर देते हैं, तो हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण का नहीं। यहाँ पे आपको हनुमान चालीसा का पाठ, देखिए हनुमान जी के दो जो पाठ है ना बहुत प्रचलित हैं, एक हनुमान चालीसा, दूसरा बजरंग बाण। तो यहाँ पे आपको बजरंग बाण करेंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। हनुमान चालीसा करिए, और उससे भी अच्छा <clears throat> अगर मंगल की वजह से दाम्पत्य जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो सुंदर कांड करिए। क्या करिए? सुंदर कांड। कांड भी करिए तो कौन सा? सुंदर करिए। चलिए, आपके लिए मंगल की गोचरी स्थिति सुंदर जाए, शुभ जाए, मंगलकारी जाए, आप विकास के पथ पर अग्रसर हों, ऐसी मंगलमय शुभकामना। वीडियो पसंद आए तो मित्रों तक जरूर भेजिएगा, और अगर यदि आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आपके लिए मंगलमय शुभकामना। राधे राधे।